देवा शहर में हार पीपिया थाना अंतरगत 14-15 सिटेंबर की दर्मियानी रात ग्राम सिमलावदा में किसान रमेश चंदर सेंदव के घर के बाहर फसल रखने के मगान का ताला तोड़ कर लेसुन के बोरे चोरी कर बदमाश ले गए थे पुलिस ने इस मामले में रमेश चंदर यादव के रिपोच पर अपराद दर्श किया था पुलिस ने मामले की जाच की पुलिस को पता चला कि किसी आईशर रोहान का इस्तमाल इस चोरी के वारदात में हुआ है साथी आईशर के पीछे बाइक भी जाने की जानकारी मिली चोरी करने के बाद बेची लेस्टून 26 कुंटल बरामत की है साथी वारदात में प्रयोग की गई आईशर और बाइट भी जब्त की है पुलिस ने कुल पाँच आरोपयों को गरफतार किया है देखिए ये एक चोरी की गटना है जो सिंगाओदा गाओं में एक क्रशक हैं रमेश चंद्रिल सेंदव उनके घर में जो गाओं में बाहर फसल लगने का एक भवन बना हुए उस भवन में जो है लैसन के बोरे रखे हुए थे तो चवडा और पंद्रा तारीक की दर्मेशनी रात अग्या चोर ताला काटकर और लैसन को लेकर चले गए थे गटना में अपराद वीवेर पंजीवत करने के परशाद हुने स्पॉर्ट कर नेक्षन किया तो पताजला के इसमें किसी आईसर गाली का प्रियूक्टर हुआ है और आईसर के पीछे कोई मोटर साइकल भी गई है मंबने मिलने के बाद जब गाओं में अपने सूत्र हुन ने तैनाद किये तो हमें मुख्षिर के माध्यम से पता बरामत कर लिये और गटना में प्रविद आईसर वाहन और मोटर साइकल उसको भी पकड़ लिया है और इस मामले में पुल मिलाकर पांच आरोपियों को गिर्फतार किया है जिसमें से तीन आरोपी ग्राम सिंगावदा के ही रहने वाले हैं और सेस आरोपी बाहर के हैं पकड़े गए आरोपियों में संजय प्रजापत सिंगावदा गोकुल टाटिया सिंगावदा जितेंद प्रजापत बालगड़ देवास धर्मेंद प्रजापत पालगड़ देवास और भीम सिंग प्रजापत निवासी साधी किड़ा इन्होंने खर इतने वालों को आरोपी क्रेटा मुल्यूम नहीं बनाएगा यह कटर इन्होंने प्रयोग किया है जो काफी भारी कटर है और बजार से इन्होंने देवा से तलाटी शौप से कटर खरीजा था और लगवा पंदरा सो रुपे के आस्वाल उसकी कीमत है और कटर भी गटना इस तल पर दो दिन पस्चाहती बरामद हो जाएगा देवा से राजिश नुवार के रिपोर्ट